सो हे गाईज टेक डॉड स्वागत है आप सभी का एक और नहीं वीडियो में और इस वीडियो में हम बात करेंगे Android 11 और Realme UI 2.0 के फीचर्स यहां पर एक और लिक्स निकल कर आई जिसको हम आपके साथ शेर करेंगे कि जब Realme के डिवैसिज में यहां पर Realme UI 2.0 आप लोगों क देखने को मिलेगा तो क्या क्या फीचर्स यहां पर देखने को मिलेंगे और यह सभी फीचर्स आनडवर एक्षेर्स बाहे हैं और उनहीं डिवासि में वर्क करेंगे जिनमें आपको Android वेस्ट करते हैं इस वीडियो को स्टार्ट तो गाइस बात करें यहां पर फीचर्स की और आपको बता दूँ यहां पर रियल्मी का चैनल है बहां पर उफिशियल जो भी न्यूज आती है वो हमें देखने को मिलती है लेकिन यहाँ पर Realme के दोरा एक पोस्ट शेयर की गए Realme UI 2.0 की कि आपको Android 11 जो है Realme UI 2.0 के साथ आएगा और क्या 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 फीचर्स आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलते हैं तो यहाँ पर आज आप हमके साथ शेयर करेंगी जब Realme के डिवाइसेज में आपको Realme UI 2.0 आएगा तो साथ में Android 11 भी आएगा और उसमें क्या के फीचर्स देखने को मिलेंगे तो यहाँ पर फीचर्स की बात करें तो सबसे पहले Second Level Lock Screen आपको देखने को मिलेगा सो यह फीचर्स वर्क करेगा सिर्फ Android 11 बेस्ट डिवाइसेज में ही जो Android 10 के डिवाइसेज हैं उनमें यह वर्क नहीं करेगा सो Second Level Lock Screen है क्या Most children यहाँ पर आपकी जो मुवाइल फोन यूज करते हैं जैसे आपका मुवाइल फोन यूज कर रहे हैं जो Selected Application होगी बही शो आफ करेगी बाकी यहाँ पर शो आफ नहीं करेगा Second Features Notification History Shortcut आपका जो नोटिफिकेशन का हिस्टरी है उसका भी आपको शोर्ट कट अन नोटिफिकेशन सेड में ही एक बटन देखने को मिल जाएगा जो Mostly Probably मैं भी यूज करूँग यूज कि मुझे भी बहुत आए नोटिफिकेशन आती है तो मैंनको ढूणना ढूणता ढूणता यहाँ पादिशाना आ जाता हूँ तो यहाँ पर यह Features मेरे लिए भी बैटर है आपके लिए भी बैटर हो सकता है Double Click on the Back यह Features mostly यहाँ पर पिक्सल के डिवाइसे में वर्क करेगा सबसे पहले बट अभी तक तो किसी भी डिवाइसे में नहीं आया है और आएगा तो सिर्फ Android 11 के साथ जो डिवाइसे आएंगे उनमें ही यह बेश्ट होगा Double Click on the Galaxy लगाप अपने वाइल फोन के Backside पर Double Click करेंगे इससे आपका Pictures Capture हो सकती है Screenshot आ सकता है यह Features most probably सभी कुछ इसके लिए मेनफूल होगा जो Screenshot आदिक लेते हैं Pictures Capture करते हैं तो most probably यह Features एक नया है जो पिछले मैंने किसी वी डिवाइसे में नहीं देखा और आपकी जो App Permission थी वो Android 10 में भी यहां पर बहुत बैश थी बट Android 11 में उसको बहुत एच्छे लिएकर से Optimize और Improve किया गया है और अब आपको कि जो भी Application आपकी Menu में होगी या आपकी Home Screen या Desktop के उपर होगी आप उस Applications को बहां से Pin कर सकते हैं और Realme के डिवाइस में Shared कर दे टाइम आप अपर यह अप्तिकरिशन को Pin कर सकते हैं तो यह Features Realme में पहले ही है अब Ethernet Tethering का Option जो है यहां पर आपको LAN की जो आपको Sport देखने को मिलती थी आपको New Option देखने को मिल जाते है USB से आप अपनी Ethernet पहले आपको Data Share करने के लिए Ethernet केबल लेनी पड़ती थी अब जब से Android 11 आएगा आप USB से ही यहां पर Ethernet को अब Ethernet से USB से ही आप Data Share कर सकते हैं अपना इसमें आपको Wi-Fi की स्पोर्ट लएगी आपको कोई भी अलग से Ethernet केबल की जरूरत नहीं होगी और आपकी जो Notification की Paramish Dismiss हो जाती थी Automatically जो आपको DP3 में बग देखने को मिलते थे DP2 में जो Beta Updates आए थे Android 11 के उनको Fix कर दिया गया है और भी यहां पर Status Bar में आपको जो Notification में देखने को मिलता है यहां पर Silent का Button यह यहां से Hide हो जाएगा Android 11 के Devices में और आपको नया Shade UI देखने को मिलेगा यहां पर जब से Android 11 स्टेपल में आएगा नया Motion Scenes, Gashes आप लोगों को देखने को मिलेंगे Air Tapping की करता, Display की करताइंग और कुछ ही Models के लिए होगे, सभी के लिए अवेलेबल नहीं होगे जब Android 11 के साथ आपका Screenshot आप Capture करते थे तो यहां पर आपके Left Side Corner में वो Screenshot यहां पर आपको चोड़ासा Pop-Up करता था लेकिन जब Android 11 आए जाएगा आपको नया Screenshot लेने का Pop-Up मिलेगा और यहां पर आपका Connective Performance No Links to Android Auto यहां पर अगर आपने कोई भी एपसाइट के ओपर अपने डिवाइस को Connect किया होगा तो अटमे आपका Android डिवाइस उस साइट को deduct कर लेगा आपके साथ किसी डिवाइस कनेक्ट होगा उसको deduct कर लेगा तो यह मेंली यहां पर Realme UI 2.0 के साथ और Android 11 के साथ फीचर्स आने वाले हैं तो वीडियो पर साथ लाइक कर देना चैनल को सबस्क्राइब करके बाल एकन प्रेस कर ले